आज कल के भाग दौर भड़ी जिन्दिगी में अगर सवेरे सवेरे कुछ healthy breakfast बनाना चाहते हैं आप तो इसके लिए सबसे बहतर option है पोहा जो की कम तेल और मशालों में बनकर तैयार हो जाने वाले और कम समय में लगभग 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाने वाली recipe है तो नमस्क बीजीज कीचन में आपका श्वागत है और बनाते हैं हम पोहा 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 बनाने के लिए जो में inge d humanity है वो है पोहे बाजार से पोहे लेते बग्त हमेशा ये ध्यान रखें कि मेडियम बाले पोहे नहीं ज्यादा पतली पोहे लें, नहीं ज्यादा मोटी, पतले पोहे का क्या होता है, पानी डालते ही ये घुल जाते हैं, और मोटे बाले पोहे जल्दी सॉफ्ट नहीं हो पाते, इसलिए मीडियम बाले पोहे का ही यूज करें, पोहे को इस टेनर में डाल करके हलके पानी से कर लेते हैं साफ करने के बाद इसमें हम आधी छोटी चमच चीनी डाल करके छोड़ दें के लिए सबसे पहले हमने एक प्याज लिया है जिसको बारी काट लिया है यह 25 ग्राम के आसपास में खलिया है यह एक छोटी बाउल सेव है एक चमच सर्शो के दाने एक हरी मिर्द जि एक छोटी चमच, हल्दी पाउडर, नमक, स्वाद के अनुशाद, चलिए शुरू करते हैं पोहा बनाना, इसके लिए सबसे पहले थोड़ी सी तेल यानि आधी चमच तेल, और इसने ये 25 ग्राम जो मूँखली रखी है, उसको डालके हम रोष्ट कर लेते हैं, पैन में फिर से डालेंगे हम दो चमच तेल, और ये सर्षो के दानी थे वो, करी पते, हरी मिर्ची, जब सर्षो के दाने और करी पते अच्छे से चटक जाए, तो इसमें डालेंगे हम भारिक कटा हुआ प्याज, और प्याज को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं प्याज जब हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाए, तो इसमें हम डालेंगे हलदी पाउडर, एक दो बार हलदी पाउडर चलाने के बाद हम इसमें पोहा जो पहले से रखे हुए थे, वो हम डालेंगे, पोहा को भी मिला लेते हैं अच्छी तरशे, फिर इसमें डालेंगे नमक को भी डाल करके अच्छी तरह से पोहा में मिला लेते हैं अब हम इसमें डालेंगे निम्बू का रश जो की सबसे लाश्ट में डाला जाता है गैस को बंद कर देते हैं निम्बू का रश इसमें डाल देते हैं यह पोहे बन करके तैयार हो चुके हैं अब हम इसे एक प्लेट में निकान लेते हैं इसमें रोश्टेड मूंफली नंकीन सेव और हरा धनिया इससे हम इसको तीनों चीजों को इसमें हम मिला देते हैं पोहे बन करके तैयार हो चुके हैं यह बहुत ही हल्दी होता है बहुत कम समय में बनता है आप अपने कीचेन में इसे जरूर बनाएं बच्चों को भी बहुत पसंद आता है अगर आपको यह रेशीपी अच्छी लगे तो इसे लाइक और सेयर कीजिए और हमारे चैनल झाल